ये शूट हमने किया था पटाया बैंकॉक में, थाईलैंड में।
Always keep the camera on, no, so we'll just take the making that only.
अगर आपके पास पचास लाख है, ज़बरदस्त शूट करो, जैसे धर्मा प्रोडक्शन, यशराज फिल्म्स या राशि प्रोडक्शन। दोस्तों नमस्कार। <laughs> आज एक सीरीज़ शुरू करते हैं om films bangkok, क्योंकि बहुत सारा काम हमने किया है फिल्मों के शूट से लेकर के क्रिएटिव और production. Behind the scene film making is a बहुत ही मज़ेदार काम है और अल्टीमेटली जब वो पर्दे पे दिखता है तो अलग ही आनंद आता है। सारी मेहनत आपको भूलनी पड़ती है, आपको देख के कि यार मज़ा आ गया। और वो सालों सालों, बरसों बरसों, सदियों तक फिल्म होती है, आपने एक बार जो शूटिंग किया। खैर, मैं अभी सीन पे आता हूँ। आप
Whoa, scream! Whoa! Cut it! Drop her fully, drop her. Next. Outstanding. You're like I think you've got it in your blood.
एक बड़ा इंटरेस्टिंग इंसिडेंट आपसे शेयर करूँ, क्योंकि अक्सर जो मेरे पास बॉलीवुड से या पाकिस्तान से या इस तरह के जो लोग आ, शादी और इस तरह के कॉमन सीन होते हैं, म्यूज़िक वीडियो शूट करने को तो फ़ोन करते रहते हैं। तो मुझसे पूछते हैं, यार मुझे इस तरह का एक शादी का सीन शूट करना है, शादी ब्याह होता है तो उसमें कितना खर्चा पड़ेगा, मुझे एक रफ बजट आइडिया दे दीजिए एक सीन का। तो मैं उनसे वही कहता हूँ कि देखो यार, बड़ा सिंपल सा है, आप पहले डिटरमाइन करो कि आपको किस बजट में वो शादी ब्याह दिखाना है, शादी ब्याह का सीन जो आपको शूट करना है वो कैसे करना है। जैसे अगर आपके पास पचास लाख है, ज़बरदस्त शूट करो, जैसे धर्मा प्रोडक्शन, यशराज फिल्म्स या राशि प्रोडक्शन, इस तरह के जो लैविश सीन इस तरह के शूट करते हैं। और अगर आपके पास नहीं है तो आप उसको पचास से सीधे दस पे आ सकते हो, और वो भी नहीं है तो फिर पाँच पे आ सकते हो। तो वो कैसे होगा, अगर आपका पचास का बजट होगा तो सारे सब मंडप, सारे सजावट, सारे कुछ बड़ा लेविश होगा, उसमें ताज़े फूल, ओरिजिनल सब कुछ बिल्कुल ताज़े ताज़े अच्छे अच्छे होंगे। जो आपके जूनियर आर्टिस्ट होंगे, एक्स्ट्राज होंगे, जो पीछे ग्लास लेके घूमते रहते हैं, कोई फूफा है, कोई लड़की का दोस्त है, लड़के के दोस्त है, ये सारे लोग बराबर बढ़िया अच्छे कपड़े में आएंगे। और सब आप जानते हैं इस सब के लिए किराए पर आते हैं। अच्छे लड़के अगर आप ढूंढेंगे, अच्छे जूनियर आर्टिस्ट दिखेंगे तो उनके पैसे भी होते हैं, कम से कम ढाई से तीन हज़ार रुपये वो लेते हैं पर डे।
और अगर एक्सटेंड हो गए दो दिन, इनके पास समय होता है तो दो दिन कम से कम शूट करते हैं, ये बहुत लेविशली शूट करते हैं। आपके पास सिर्फ दस लाख है इस तरह के सीन के लिए तो आप आराम से बहुत ज़्यादा कैमरा मत खोलिए, ऐसे दिखा दीजिए कि बीस पच्चीस लोग, डेढ़ सौ से सीधे बीस पच्चीस पे आ जाइए। और जो किरदार ज़रूरी है, जिनको होना ज़रूरी है, जिससे फिल्म आगे बढ़ेगी, उन्हीं को शूटिंग करिए। आप उनको अच्छे कपड़े पहनाइए, बस देखिए कि गाड़ी जब लड़की की विदाई हो रही है तो अच्छी गाड़ी लीजिए, एक गाड़ी एनफ है। और पचास लाख वाले में जो भी लोग गेस्ट आ रहे हैं उनके पास भी बेंच गाड़ियाँ और लैम्बोर्गिनी और अच्छे अच्छे गाड़ियाँ होंगी, तो सब किराए पे आती हैं दोस्तों, वो किराया देना पड़ता है और बजट बढ़ जाता है। बाकी जो सजावट है, फ्रेश फ्लावर्स हैं, ये सब प्लास्टिक के फूल जो पड़े रहते हैं वेयर हाउस में, वही ला के लगा दिए जाते हैं और हो गया शूट हो गया, फिर उतार के रख दिए जाते हैं और बार बार वो कई सालों तक चलते हैं, तो वो बजट कम में आ जाता है। ऐसे ही जब अगर आप रीजनल फिल्मों की तरफ आ जाइए, जैसे भोजपुरी सिनेमा है, बंगाली सिनेमा है, और भी रीजनल इस तरह की फिल्में मैंने देखी हैं, तो उसमें क्या होता है कि बड़ा इतना ज़्यादा ताम झाम नहीं करेंगे, सहनाई की आवाज़ पीछे से डाल दिया और भाई साहब आइए आइए, कुछ मिठाइयाँ एक दूसरे को दे रहे हैं, बांट रहे हैं, कहीं हलवाई दस लोग हलवाई हैं, वो आपको एक फील आ जाता है कि साहब शादी हो ही रही है। अब आप इस सीन को थोड़ा दूसरे तरीके से देखिए, आप दूसरे नज़रिए से देखिए। जैसे मैंने स्टोरी इसके लिए बताई कि आप इसको अब समझ पाएँ कि ये जो स्विमिंग पूल है उसके पीछे जो समंदर दिख रहा है, उसके अगल बगल या जो कैमरा पैन हुआ है, आप देख रहे हो कितने लोग, डेढ़ दो सौ लोग होंगे। को कोई स्टंट टीम है तो कोई rigging team है जो लड़की को जो जिस तरीके से उठा रहे हैं, खींच रहे हैं, कोई कैमरा की टीम है, कोई, तो इस तरीके से बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं। बड़ा हेक्टिक काम होता है कि आप जो पर्दे पे दस सेकेंड, बीस सेकेंड, तीस सेकेंड देख के कह देते हैं यार मज़ा नहीं आया, उसमें कितनी मेहनत होती है और कितना पैसा इन्वॉल्व होता है और कितनी क्रिएटिविटी होती है। तो behind the scene का मज़ा लीजिए और अगर वीडियो आपको पसंद आता है आप ज़रूर कमेंट करिए, लाइक करिए, चैनल भी सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस सीरीज़ की और भी वीडियो हम लेके आने वाले हैं, बड़े इंटरेस्टिंग वीडियो जैसे गाने के और भी सारे वीडियो।